Hi everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज के मेरे इस वीडियो में मैं आपके साथ दो स्टेप्स में skin whitening एंड ब्राइटनिंग के लिए ऐसा अमेजिंग फार्मूला शेयर करने वाली हूँ जिसके फर्स्ट टाइम के यूज़ से ही आप अपनी स्किन एक से दो शेड्स फेयर एंड क्लीन देख पाएंगे और इसके रेगुलर यूज़ से skin spotless and even tone बनेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब कीजिए Priya's D I Y channel को और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए मेरे फ्यूचर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। तो इस अमेजिंग skin whitening रेमेडी के फर्स्ट स्टेप में हम बनाएंगे फेस स्क्रब। इसे बनाने के लिए एक बोल में एक चम्मच चावल का आटा लें, फिर ऐड करें एक चम्मच आंवला पाउडर। ये स्किन से डर्ट और इम्प्योरिटीज़ को हटाता है। वैसे आप इसकी जगह मसूर दाल का पाउडर भी ले सकते हैं। फिर ऐड करें हाफ टी स्पून हल्दी, एक चम्मच टमाटो पल्प या फिर टमाटो जूस और लास्ट में दो से तीन स्पून कच्चा दूध। अब इन सभी चीज़ों को मिला के एक स्क्रब रेडी कर ले। इसे लगाने से पहले फेस को ल्यूक वार्म वाटर से वॉश करें जिससे स्किन के पोर्स ओपन हो सके और स्क्रब स्किन को एक्सफोलिएट कर सके। अब इसे लगा के तीन से पाँच मिनट तक ऐसे ही रहने दें और फिर जेंटली स्क्रब करें और गुनगुने पानी से फेस को वॉश कर ले। नेक्स्ट स्टेप है फेस मास्क। इसके लिए एक बोल लेकर उसमें ऐड करें वन टीस्पून सैंडलवुड यानी कि चंदन का पाउडर, एक टेबलस्पून बेसन, कुछ ड्रॉप्स लेमन जूस की, हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ स्पून हनी यानी कि शहद और लास्ट में दो से तीन टेबलस्पून कच्चा दूध। सभी चीज़ों को मिक्स कर ले और इसका एक थिक फेस मास्क बना ले। अब अपने पूरे फेस पर इसका एक थिक लेयर लगाएं। ध्यान रहे कि इसे आपको बीस से पच्चीस मिनट तक लगाए रखना है। इसके बेस्ट रिजल्ट्स के लिए पच्चीस मिनट बाद फेस को पानी की जगह कच्चे दूध में कॉटन बॉल को डिप करके उससे इस मास्क को रिमूव करें और पाँच मिनट बाद चेहरे को पानी से धो लें। इस तरह से इन दोनों स्टेप्स को करने पर स्किन फर्स्ट यूज़ में ही एक से दो शेड्स फेयर एंड ग्लोइंग दिखेगी। इसके बेस्ट एंड परमानेंट रिजल्ट्स के लिए आप इसे हफ्ते में दो बार ज़रूर यूज़ करें। सो, जाने से पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। साथ ही मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले।